प्रेगनेंसी में बार बार रोना आता है, मन बहुत ही उदास रहता है, बहुत ही अपसेट रहता है, मैं क्या करूं? बहुत सारी माओ की समस्या हो सकती है, लेकिन इससे बाहर कैसे निकले? हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का YouTube mom channel में। मैं हूं प्रेरणा और आज हम सीखने वाले हैं कि प्रेगनेंसी में अगर बार बार रोना आता है तो उसको कैसे हैंडल करें, क्या कारण होते हैं जिसे आप समझ नहीं पा रही हैं और जिसकी वजह से आप इतनी डिप्रेस हैं, और इससे बाहर कैसे निकलें वो भी सीखेंगे। आइए सबसे पहले कारणों को समझते हैं, शायद आपको पता चले कि ऐसा आपके साथ क्यों हो रहा है। सबसे पहली चीज़ कि जब आप प्रेग्नेंट होती हैं तो एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरॉन और एचसीजी हार्मोन का स्तर फ्लक्चुएट होता है और इस उतार चढ़ाव की वजह से आपकी मूड में बहुत ज़्यादा अंतर आता है और कई बार आप बहुत लो फील करती हैं, मूड स्विंग होते हैं और आपको रोना आ जाता है। लेकिन क्या आपने सोचा कि अगर ये आपका स्वभाव बन जाए और प्रेगनेंसी में मोस्ट ऑफ टाइम आप ऐसे ही रहें तो आपके बच्चे पे क्या प्रभाव पड़ेगा? शास्त्रों को ले लें या फिर ह्यूमन बिहेवियर साइंस को पढ़ें तो ये समझ में आता है कि प्रेगनेंसी में जैसा माँ व्यवहार करती है, जैसा माँ सोचती है, बच्चा बिल्कुल वही सीखता है। आपका मुंह अगर खुशनुमा, हंसी खुशी का बना रहेगा तो बच्चा भी जिंदा दिल, बहुत पॉजिटिविटी वाला होगा। लेकिन अगर आप रोती रहेंगी, आप उदास रहेंगी, नेगेटिव थॉट्स आपको ज़्यादा आएंगे तो बच्चे के अंदर भी वही सारी हैबिट्स, वही सारी थिंकिंग जाएगी। इसलिए प्रेगनेंसी में अगर ये प्रॉब्लम आपके साथ है तो उसको जीतना है, उसको हराना है, इस पे काबू पाना है, इसमें डूबे नहीं रहना। और ये वीडियो आपकी बहुत मदद करने वाला है। दूसरा रीज़न, स्ट्रेस। कई परिवारों में या आपके सराउंडिंग में हो सकता है कि आपको उतना अच्छा, उतना पॉजिटिव एटमॉस्फेयर नहीं मिल पा रहा हो और इसकी वजह से जो सपोर्ट आप चाहती हैं आपको नहीं मिल पा रहा है और इस वजह से बार बार आप लो फील करती हैं, डिप्रेस्ड रहती हैं या आपको रोना आ जाता है। कोई नेगेटिव बात आपको सुनने में आती है और आप रोने लग जाती हैं। लेकिन हम अपने दिमाग का बहुत कम हिस्सा इस्तेमाल करते हैं। वैज्ञानिक जिन्होंने बड़ी बड़ी खोजें की, उन्होंने लगभग पाँच प्रतिशत ही अपने दिमाग का उपयोग किया है। तो ये दिमाग है, एक मशीन है, इसे हम जैसा ट्रेन करेंगे ये वैसा ट्रेन हो सकता है। तो हमें इन इमोशंस पे काबू पाना है। स्ट्रेसफुल इन्वायरमेंट जो बाहर है वो आपके अंदर, आपके दिमाग को कैसे प्रभावित कर सकता है अगर आप उसे अपने दिमाग में नहीं घुसने दें। इसलिए अपनी पॉजिटिविटी को इतना ऊंचा रखें कि नेगेटिविटी बहुत छोटी हो जाए और भाग जाए, आप पे डोमिनेट ना करे। तो आसपास के नेगेटिव इन्वायरमेंट को जीतना सीखें, उसको डिफीट करें, अपनी पॉजिटिविटी को इतना अच्छा रखें, ना केवल खुद के लिए बल्कि एक नई ज़िंदगी के लिए। तीसरा कारण, प्रेगनेंसी में डिस्कम्फर्ट तो बहुत सारे होते हैं, कई बार कमर में दर्द होता है, कई बार रात को नींद नहीं आती, दिन में इतना काम होता है कि इस वजह से आप बहुत अनईजी फील करती हैं और कई बार चीज़ें बहुत डिसऑर्डर में आ जाती हैं और आपको रोना आ जाता है। तो ये स्वाभाविक है, इसको दिल पे नहीं लेना है, इससे परेशान नहीं होना है। सबसे पहले शरीर को ठीक कीजिए, बॉडी को रेस्ट दीजिए, कुछ अच्छा फूड लीजिए, अपने आप को पहले ठीक कर लीजिए, काम और बाकी की जिम्मेदारियां आप हैंडल कर पाएंगी तब जब आपका शरीर फिट होगा। इसलिए पहले फिटनेस पे ध्यान दीजिए। प्रेगनेंसी में आपका शरीर पहली प्रायोरिटी होना चाहिए, रेस्ट और फूड पहली प्रायोरिटी होना चाहिए, जिससे कि डिस्कम्फर्ट कम किया जा सके। पैरों में दर्द है, मसाज और बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको करके आप उसको कम कर सकती हैं, दूर कर सकती हैं। कई बार आपका ड्रेसिंग का तरीका भी आपके प्रॉब्लम का रीज़न होता है, इसलिए कॉटन के कंफर्टेबल क्लॉथ्स को प्रेफर करें आप, जिसमें कि आपके शरीर को बहुत आराम रहे, स्वेटिंग का प्रॉब्लम ना हो, टाइट ना हो, बहुत ही कंफर्टेबल क्लॉथ हो। ड्रेसिंग इतनी अच्छी हो कि आप उसमें हमेशा आरामदायक ही महसूस करें। अगला रीज़न है इमोशंस और फीलिंग्स। प्रेगनेंसी में आपके इमोशन और फीलिंग में जो चेंजेस आते हैं, आप अपने पास्ट को याद करते हैं कि कितनी आपने इंतज़ार किया और कितना आपने मेहनत किया इस टाइम को देखने के लिए, और अब आपके पास है तो कई बार आप इमोशनल हो जाती हैं। तो पास्ट को नहीं ना फ्यूचर को, आपको प्रेजेंट में ध्यान रखना है अपना, अपने डाइट का, अपनी एक्सरसाइज का, अपने बच्चे से बात करने का, ताकि गर्भ संस्कार उसका अच्छा हो सके। और प्रेजेंट में रहना है, इमोशनल बिल्कुल भी नहीं होना है। और अपने बच्चे की टेक केयर कैसे करें, इसके लिए नई नई चीज़ों को सीखना है। अगला प्रॉब्लम जो कि आज के समय में काफ़ी ज़्यादा देखी जा रही है, lack of support during pregnancy. कईयों के हस्बैंड बाहर हैं, कोई मजबूत सपोर्ट नहीं है उनके पास फैमिली से या सराउंडिंग में कोई ऐसा नहीं है कि उनको बहुत अच्छा सपोर्ट मिले, तो वो काफ़ी परेशान होती हैं। तो लैक ऑफ सपोर्ट को अपनी स्ट्रेंथ बना लीजिए, आप इंडिपेंडेंट बने, अपनी मदद खुद करें। प्रेगनेंसी में आप सारे काम कर सकती हैं, बजाय वो जो कि आपके पेट पे दबाव डालते हों या फिर बहुत ज़्यादा मेहनत के हों या भारी काम हों। तो अपना डाइट, अपनी एक्सरसाइज, अपना टेक केयर आप खुद करने की कोशिश करें। पॉजिटिव रहें तो आपको कोई कमी नहीं खलेगी और आप बहुत पॉजिटिव रहेंगी, बहुत खुश रहेंगी इन तरीकों को अपनाकर। ध्यान रखें, जब भी हमारे शरीर में पोषण की कमी होती है, नींद पूरी नहीं होती है, तो हमारे हॉर्मोन्स नकारात्मक रूप से हमें प्रभावित करते हैं। इसीलिए अपनी नींद बहुत अच्छी रखें, इसलिए इमोशनल सेटबैक आपको नहीं आएगा। अपनी डाइट बहुत अच्छी रखें ताकि आप अंदर से मजबूत रहेंगे। और इन तरीकों को फॉलो करके प्रेगनेंसी में जो बार-बार आपको रोना आ जाता है, बार-बार आप इमोशनल हो जाती हैं, टूटना जैसा महसूस करती हैं, वो आपको नहीं होगा और आपका बच्चा भी बहुत पॉजिटिव होगा आपको देखकर। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी मुस्कुराती रहेंगी। अपना ख्याल रखें। Take care, bye bye.